हेलो एवरीवन, नमस्कार, गुड इवनिंग। मैं अंकुर चौधरी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Prashant Chaturvedi पर। स्टूडेंट्स, Time and Work हम लोग कर रहे थे। Time and Work के दो लेक्चर हमारे हो चुके हैं ऑलरेडी। आज Time and Work का पार्ट थ्री है और यही हमारा लास्ट पार्ट है। स्टूडेंट्स, सब्जेक्ट है Numerical Ability और एग्जाम्स है आपके air traffic controller and airport operations, दोनों में ही यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और यहीं पे मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं Previous Year Questions। बहुत सारे प्रीवियस जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए वो सारे क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और आप लोग देखेंगे कि जितने कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताए हैं उन्हीं कॉन्सेप्ट से आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। अगर मैं यहाँ पे लेवल की बात करूं कि Previous Year Question में जो लेवल आया था क्वेश्चन का वो क्या था, तो बहुत ही ईजी क्वेश्चंस आए थे। हमने तो फिर भी काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस किए हैं। लगभग सारे कॉन्सेप्ट हम लोग कर रहे हैं, एक भी कॉन्सेप्ट हम नहीं छोड़ रहे हैं क्योंकि पता नहीं किस तरह का क्वेश्चन आ जाए। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपको याद हो, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि कोर्स लॉन्च कर दिया था, टेक एंड Non-Tech दोनों का ही फुल कोर्स फॉर ATC और AO, जिसकी फीस हम लोगों ने रखी थी 2500। आप अभी भी इसमें अपना एनरोल करा सकते हैं। ये रिकॉर्डेड कोर्स है और यहाँ पे आपको जैसे ही आपको एनरोल कराते हैं तो आपको फर्स्ट वीडियो से या फर्स्ट लेक्चर से सारे वीडियोज मिलना स्टार्ट हो जाएगी। आप कभी भी कहीं पे भी और कितनी बार भी वीडियोज को देख सकते हैं, ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है। स्टूडेंट्स, ये बैच आपका दोनों ही लैंग्वेज में होने वाला है, हिंदी और इंग्लिश। जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं, इंग्लिश का मतलब है कि आपका जो कंटेंट है वो भी इंग्लिश में रहने वाला है और जो आपका एक्सप्लेनेशन है वो भी इंग्लिश में ही रहने वाला है। हिंदी का मतलब है कि जो कंटेंट है वो तो इंग्लिश में ही रहेगा, लेकिन जो एक्सप्लेनेशन है वो हिंदी में रहने वाली है, जैसे हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, टेस्ट सीरीज लॉन्च कर चुके हैं, बहुत शानदार सी टेस्ट सीरीज है, पूरा शेड्यूल आप लोगों के सामने दिया गया है। वेबसाइट पे जाइए जल्दी से, क्योंकि कितनी भी आप तैयारी कर ले लेकिन बिना बिना मॉक टेस्ट दिए, ठीक है, मतलब प्रैक्टिस मैच जब तक नहीं खेलेंगे मेन मैच में आप उतनी अच्छी स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो ये AO के लिए और ATC दोनों के लिए, जैसे यहाँ पे ATC लिखा हुआ है तो AO के लिए भी टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है। AO के लिए भी यहाँ पे आपको 10 फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलने वाले हैं, जिसकी फीस 499 फॉर ईच, मतलब ATC के लिए भी 499 और AO के लिए अलग से 499। ये नहीं सोचना कि 499 में दोनों ही हैं, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स, अगर आपको याद हो लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों के साथ बात की थी कुछ रेशियो से रिलेटेड, किस किस चीज का रेशियो था। स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था कि जो टाइम होता है वो एफिशिएंसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इस पे हमने बात की थी, इस पे हमने आज भी काफी कुछ बात करनी है, काफी कुछ चर्चा करना है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास टाइम दिए गए हैं, दो टाइम है T one and two T two, और इनका रेशियो एक्स रेशियो वाई है, तो आपके पास जो एफिशिएंसी होगी तो एफिशिएंसी का रेशियो कितना हो जाएगा, वाई रेशियो एक्स हो जाएगा। यहाँ पे हमारी बात हुई थी ऑलरेडी, हम इस पे बात कर चुके हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स चलिए आगे चलते हैं। एक बार मैं कलर चेंज कर लेता हूं, थोड़ा सा कलरफुल होता रहेगा तो ज्यादा अच्छा है।
तो स्टूडेंट्स ये कहां कहां पे अप्लाई होता है, चलिए अब एक क्वेश्चन करते हैं। ये रहा क्वेश्चन आप लोगों के सामने, तो ध्यान से पढ़िए क्या है। A can do a piece of work in 40 days. कोई बंदा ए है, किसी काम को 40 डेज में कर सकता है, कंप्लीट वर्क को कितने में कर सकता है, 40 डेज में कर देता है। इसके बाद क्या कह रहा है भाई ये ध्यान से देखिए, he worked it at 5 days, then B finished it in 21 days. In how many days can A and B together finish the work? Question को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बहुत सारे तरीके, लेकिन स्टूडेंट्स जो मुझे अच्छा तरीका लगता है मैं उस पे ही आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। देखो स्टूडेंट्स, देखो दो तरीके से, चलिए मैं बताता हूं इसे। आप एक तो फ्रैक्शन से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं कि भाई ये वन डे में कितना काम करेगा, वन बाई फोर्टी कर देगा। तो इसने फाइव डेज तक काम किया तो फाइव डेज में इसने कितना काम कर दिया होगा, one by eight. Total work one होता है जिसमें से वन बाई एट ए ने कर दिया, तो इसका मतलब रिमेनिंग कितना बचा, सेवन बाई एट। तो अब जब बी आया, बी ने सेवन बाई एट वर्क कितने डेज में कर दिया, 21 डेज में कर दिया। अब ध्यान से सुनना, 21 डेज में कर दिया। तो अगर मैं कट करूं, ये कट हो गया 3 टाइम्स और 8 इधर जाके मल्टीप्लाई, मतलब बी जो है कंप्लीट वर्क कितने डेज में कर सकता है, 24 डेज में कर सकता है। और ए इसी को कंप्लीट कितने में कर सकता है, 40 डेज में कर सकता है। मैंने आपको बताया था कि जब हम एलसीएम लेते हैं तो कंप्लीट वर्क का जब टाइम होगा तभी हम लोग एलसीएम लेंगे, नहीं तो एलसीएम नहीं लेंगे। तो ये कंप्लीट वर्क का टाइम है, तो इनका एलसीएम ले लेंगे जो कि कितना हो जाएगा 120। तो ये कितना काम करेगा, 5 यूनिट। इसकी एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, नीचे कितनी आ जाएगी, 3 यूनिट। बताइए आ जाएगी या नहीं आ जाएगी। तो टाइम कितना आ जाएगा, टाइम आ जाएगा वर्क अपॉन एफिशिएंसी। ये सारा अब आपके लिए बहुत ईजी होना चाहिए क्योंकि मैं ऑलरेडी ये सब कुछ बता चुका हूं। तो आंसर कितना हो जाएगा, 15 डेज होगा या नहीं होगा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है आपके सामने, ये रहा। बताइए क्लियर हुआ या नहीं हुआ स्टूडेंट्स। एक तो ये तरीका हुआ, दूसरा तरीका सुनिए यहाँ पे क्या है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, क्योंकि मैं दूसरे तरीके पे ज्यादा फोकस करता हूं। एक बात सुनो, इस तरीके से काम होना था यहां से यहां तक, यही तो काम होना था भैया। ए ने 5 डेज तक काम किया, ए ने ये 5 डेज तक यहां से यहां तक काम कर लिया, ये वाला काम खत्म कर दिया, ये यहां से यहां तक, ठीक है। अब आगे बचा हुआ है, अभी मैं फिर से कलर चेंज करके बताता हूं, ध्यान से सुनना। अब ये वर्क बचा हुआ है, ये वाला यहां से ये। अब एक बात बताओ, ए टोटल काम कितने डेज में करता है, 40 डेज में करता है या नहीं करता है? अगर ये रिमेनिंग वर्क ए ही करता तो ए इसे कितने डेज में कर देता, 35 डेज में, क्योंकि टोटल वर्क तो 40 डेज में होना है जिसमें से 5 डेज आपके ऑलरेडी हो चुके हैं। तो ए जो रिमेनिंग वर्क है उसे 35 डेज में करता, लेकिन यही रिमेनिंग वर्क करने के लिए बी को कितने डेज लग गए, 21 डेज लग गए। यही वाला रिमेनिंग वर्क, ये जो रिमेनिंग वर्क है ए इसे 35 डेज में करता, लेकिन बी ने ये रिमेनिंग वर्क 21 डेज में किया। मतलब अगर मैं ए और बी के टाइम के रेशियो की बात करूं तो कितना आया, 35 रेशियो 21।
जितना काम ये 35 डेज में करता है उतना ही ये 21 डेज में करता है। तो अगर मैं 7 से कट कर दूं तो रेशियो आ जाएगा five ratio three. This is the ratio of time. तो एफिशिएंसी का रेशियो क्या हो जाएगा? एफिशिएंसी का रेशियो हो जाएगा थ्री रेशियो फाइव, इनवर्स हो जाएगा। जब मैंने यहाँ इतना सॉल्व किया तो आप यहाँ पे देखिए ए की एफिशिएंसी कितनी आ रही है, 3 आ रही है, बी की एफिशिएंसी कितनी आ रही है, 5 आ रही है। वही चीज मुझे यहाँ से देखने को मिली, देखने को मिली या नहीं मिली? मतलब ए 3 यूनिट पर डे कर रहा है, बी जो है वो 5 यूनिट पर डे कर रहा है। अगर मैं ए की बात करूं, ए टोटल वर्क 40 डेज में कर ले रहा है। कितने डेज में कर रहा है? 40 डेज में। अगर ए टोटल काम 40 डेज में कर रहा है, वन डे में 3 यूनिट काम कर रहा है, तो मतलब टोटल वर्क कितना रहा होगा? 120 यूनिट। टोटल वर्क कितना रहा होगा? 120 यूनिट। अब मेरे से किसका टाइम पूछना है? ए प्लस बी का। तो ए प्लस बी का टाइम निकालने के लिए time equals to work upon efficiency, 120 upon efficiency कितनी है? 8। तो दिस कट हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा? 15 डेज। बताइए समझ में आया या नहीं आया? ये आपको क्लियर होना चाहिए भाई, ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, अगर समझ में आ गया तो मजा आ जाएगा आगे, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को भी आप ऐसे ही सॉल्व करने की कोशिश करिए जो मैं अभी बता रहा था उस तरीके से। A and B can complete a work in 24 days, ठीक है। तो क्या कह रहा है? ए एंड बी है, ध्यान से देखिए, ए प्लस बी कितने डेज में? 24 डेज में। In how many days A alone does the two by third of the total work? Total work का टू बाय थर्ड करना, चलिए इसे मैं बाद में देखूंगा, क्योंकि देखो अगर मुझे टाइम निकालना है, मुझे टाइम निकालना है तो time equals to work upon efficiency होती है। तो सबसे पहला काम है कि टोटल वर्क पता होना चाहिए, दूसरा काम है कि एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। किसकी एफिशिएंसी? जिसका टाइम निकालना है उसकी एफिशिएंसी। अब ध्यान से देखो, If they start working together after 20 days, A left the work. Work is completed in 26 days. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनो। इस तरीके से काम होना था यहां से यहां तक, टोटल वर्क होना था 24 डेज में जब शुरुआत की इन्होंने। अब ए और बी ने, मैं फिर से यहां पे ध्यान से देखना, मैं फिर से थोड़ा सा कलर चेंज कर रहा हूं भाई, बहुत ध्यान से देखेंगे आप लोग प्लीज, है ना, बहुत ध्यान से। इन दोनों ने 20 डेज तक काम किया, ये वाला काम इन्होंने कर दिया, 20 डेज तक इन दोनों ने साथ में काम किया, ये जो काम है यहां से यहां तक 20 डेज का। और उसके बाद क्या हुआ, इन आ, उसके बाद क्या हुआ, ए चला गया। अब ये काम देखो, ये काम तो किसने किया, ए प्लस बी ने किया। अगर ए प्लस बी ही आगे भी करते रहते, ए प्लस बी दोनों ही करते रहते, कोई छोड़ के ना जाता, तो ये जो बचा हुआ काम है, ये बताइए, ये बचा हुआ काम कितने डेज में हो जाता है, ये बताइए। ये जो बचा हुआ रिमेनिंग वर्क है भाई, टोटल वर्क 24 डेज में होना है, होना है या नहीं होना है? अब एक बात बताओ, अगर ए प्लस बी ने 20 डेज तक काम कर लिया तो ये remaining work A plus B कितने डेज में करने वाले थे, 4 डेज में करने वाले थे।
लेकिन अभी क्या हुआ, ए चला गया, जिस वजह से टोटल वर्क कितने दिन में खत्म हुआ, 26 डेज में खत्म हुआ। मतलब ये 20 डेज तो हो चुके हैं ना, ये तो कैंसिल आउट हो चुका है, 20 डेज तो गया, मतलब अब जो बचा हुआ वर्क है वो कितने डेज में होगा, 6 डेज में। लेकिन कब, जब उसे कौन करेगा, अकेला बी करेगा, क्योंकि ए जा चुका है। तो यहां से आपको ये बात क्लियर होनी चाहिए थी कि जिस काम को, एक सेकेंड, जिस काम को यहां पे ध्यान से देखो, जिस वर्क को ए प्लस बी 4 डेज में कर रहे हैं, वही वर्क करने के लिए बी को अकेला 6 डेज ले रहा है। तो ये किसका रेशियो है, टाइम का। तो मतलब अगर मैं इसे कहूं कि टाइम का रेशियो कितना आ गया, टू रेशियो थ्री आ गया, तो एफिशिएंसी का रेशियो अगर मैं कहूं तो कितना हो जाएगा, थ्री रेशियो टू हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। तो बी की एफिशिएंसी कितनी आ गई है, 2 आ गई है, ये बी की एफिशिएंसी 2 आ गई, और ए प्लस बी की कितनी है, 3 है, तो जाहिर सी बात है ए की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी। तो ए की एफिशिएंसी आ गई, ये एफिशिएंसी आ गई। अभी मुझे क्या पता होना चाहिए, टोटल वर्क पता होना चाहिए। अब एक बात सुनो भैया, ए प्लस बी टोटल काम 24 डेज में कर रहे हैं, और ए प्लस बी की एफिशिएंसी कितनी अगर देखी जाए तो 3 unit per day, 3 unit per day, ये तो अभी निकाला या नहीं निकाला। तो टोटल वर्क इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, work equals to efficiency into time, मतलब 3 इंटू 24, तो इसका मतलब टोटल वर्क रहा होगा 72 यूनिट, यस और नो, बिल्कुल रहा होगा। तो ए का टाइम कितना हो जाएगा, अब ए ने जो है वो 72 यूनिट काम नहीं करना, 72 का 2/3 काम करना है, 72 का 2/3 मतलब 48 यूनिट काम करना है, 48 यूनिट। तो कितना टाइम लगेगा, time equals to work upon efficiency, A की एफिशिएंसी है 1, तो इसका मतलब 48 डेज। अगर पूछता बी का टाइम, तो बी का टाइम होता वर्क अपॉन, वर्क अपॉन अगर 48 को ही करना होता, वर्क अपॉन एफिशिएंसी, तब आता 24 डेज, लेकिन अभी आएगा 48 डेज। और कहां पे है, अच्छा यहाँ पे आंसर नहीं दिया, तो 48 डेज इसका आंसर होगा। उम्मीद है क्लियर हुआ होगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। स्टूडेंट्स अब आगे बात करते हैं, हाँ यहाँ पे ध्यान से सुनना एक एक पॉइंट, बहुत अच्छा पॉइंट बताने वाला हूं। स्टूडेंट आगे बात करते हैं हम लोग चेन रूल की, आगे बात करते हैं चेन रूल की। अब ये चेन रूल क्या है स्टूडेंट्स, जब कभी भी आपके सामने मैन वुमैन इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तब हम चेन रूल का यूज करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। डायरेक्ट सुनिए ध्यान से, चेन रूल होता है M one D one W one upon, यहां पे आ जाएगा आपका, नहीं नहीं ये मैं थोड़ा सा गलत लिख दिया, ध्यान से देखो एम वन, या मैं इसे हटा ही देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, फिर और अच्छे से ध्यान से देख लेंगे हम लोग। ये मैंने हटा दिया तो कंट्रोल पी। हाँ अब ध्यान से सुनो क्या होता है भैया चेन रूल।
M one D one upon W one equals to M two D two upon W two. ये एक फॉर्मूला होता है। अगर देखो जहां पे एम है, ध्यान से सुनना, एम है, एम का मतलब है मैन, पर्सन। वो मैन भी हो सकता है, वुमेन भी हो सकता है, चाइल्ड भी हो सकता है, बॉयज भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ये याद रखना। बस जो एम है वो पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहां पे जो डी है वो डेज को मतलब टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है एक तरीके से, ठीक है। और जो डब्ल्यू है वो वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है, इतना याद रखना। अब जो आपका टाइम है वो जरूरी नहीं है कि डेज में ही हो, डी फोर तो डेज हुआ, वो आवर्स में भी हो सकता है, वो मिनट में भी हो सकता है। अगर आवर्स में भी है तो हम लोग यहाँ पे एच वन और यहाँ पे एच टू यूज करेंगे। अब ये है क्या चीज, ये सब कुछ मैं बताऊंगा, बस आप लोग ध्यान से सुनते चलो। चेन रूल हमेशा कंपैरिजन के लिए यूज होता है, चेन रूल हमेशा कंपैरिजन के लिए यूज होता है। टेन मैन इतने डेज में कर रहे हैं तो ट्वेंटी कितने डेज में करेंगे, तो इस तरह का कंपैरिजन जब होता है तब हम चेन रूल को यूज करते हैं, ये याद रखना। स्टूडेंट्स अगर, अगर वर्क सेम है W one equals to W two, तो आपका जो चेन रूल आएगा वो आएगा एम वन डी वन, अभी मैं एच वन हटा देता हूं, equals to M two D two. अभी हम इस पे ही बात करते हैं। बस ये याद रखना कि टाइम अगर आर में भी है तो साथ में डेज और आर दोनों में है तो एम, डी वन के साथ एच भी आ जाएगा। अगर मैं यहां से एक बात देखूं, ध्यान से देखना कि M one upon M two equals to D two upon D one आ रहा है या नहीं आ रहा है। भैया ये एम टू तो इसके अपॉन में चला गया, ये डी वन इसके अपॉन में चला गया, तो ये क्या चीज देख रहे हो आप यहाँ पे, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। मतलब आपको क्या दिख रहा है, अगर यहाँ पे एम वन है तो यहाँ पे डी टू है, यहाँ पे एम टू है तो यहाँ पे डी वन है, तो ये भी बताता है कि जो एम होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डी के, और एम क्या है मैन और डी क्या है डेज, मतलब टाइम। तो मैन जो है वो टाइम के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ये याद रखना, इसे नहीं भूलना है। दूसरा स्टूडेंट, मैंने कहा कि ये फॉर्मूला कंपैरिजन के लिए यूज होता है। कंपैरिजन हमेशा सेम यूनिट के बीच में होता है, कंपैरिजन हमेशा सेम यूनिट के बीच में होता है, ये आपको पता होना चाहिए। भैया टेन रुपीज प्लस ट्वेंटी रुपीज हो पाता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। टेन रुपीज में अगर थर्टी पैसा ऐड करेंगे तो वो फोर्टी नहीं बनता, क्लियर है ना। यूनिट सेम होती है तभी कंपैरिजन होता है, तभी एडिशन सब्ट्रैक्शन होता है। तो ये याद रखना कि अगर मैंने एम वन मैन लिया है तो एम टू भी मैन ही होना चाहिए। अगर मैंने एम वन वुमेन लिया है तो एम टू भी वुमेन ही होना चाहिए। मतलब एम वन और M two, M one and M two always same unit होनी चाहिए। अगर मुझे ये यूज करना है तो सेम यूनिट, अगर मुझे ये यूज करना है तो सेम यूनिट होनी चाहिए। इतनी बात समझ में आती है नहीं आती है?
देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, छोटा सा एग्जाम्पल। क्वेश्चन है कि टेन मैन किसी काम को ट्वेल्व डेज में करते हैं, टेन मैन किसी काम को ट्वेल्व डेज में करते हैं, तो बताइए सिक्स मैन सेम वर्क को कितने डेज में करेंगे? सेम वर्क को, क्या बोला मैंने? सेम वर्क। ये एक एक पॉइंट पे नजर रखनी है आपने। सेम वर्क, सेम वर्क का मतलब क्या हुआ कि भैया W one equals to W two है। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के एक नहीं अनेक तरीके हो सकते हैं, मतलब बहुत सारे मेथड हो सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। देखो सबसे पहले तो अगर मेरा W1 one equals to W two है तो मैं यहाँ पे यूज करूंगा M1 D1 equals to M2 D2, ये यूज कर सकता हूं या नहीं कर सकता। अब M1 मतलब टेन मैन जिस काम को ट्वेल्व डेज में कर रहे हैं, सिक्स मैन सेम वर्क को कितने डेज में करेंगे, ये होता है भाई। तो यहां से अगर D2 की वैल्यू देखी जाए तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी डेज। आंसर कितना आ जाएगा? ट्वेंटी डेज। बात समझ में आती है, इसमें कोई डाउट नहीं। ये तो हुआ पहला मेथड। दूसरा मेथड ध्यान से देखो एक एक चीज। स्टूडेंट अगर मैं कहूं कि पहले आपके पास टेन मैन थे और अब आपके पास सिक्स मैन है, तो अगर मैं मैन का रेशियो यहां पे देखूं, मतलब पर्सन का रेशियो या मैन का रेशियो, तो कितना आ जाएगा? Five ratio three. अगर ये मैन का रेशियो है तो भैया टाइम का रेशियो कितना आ जाएगा? टाइम का रेशियो आ जाएगा थ्री रेशियो फाइव। आ जाएगा या नहीं आ जाएगा बताइए। अब इस थ्री की वैल्यू आपको दी गई है, भैया इस टेन मैन का ही तो दिया गया कितना? ट्वेल्व डेज। अगर थ्री की वैल्यू ट्वेल्व डेज है तो वन पार्ट की वैल्यू फोर रही होगी, और वन पार्ट की वैल्यू फोर है तो फाइव पार्ट की वैल्यू कितनी रही होगी? ट्वेंटी। तो आंसर कितना आ जाएगा आपका? Twenty days. क्लियर हुआ या नहीं हुआ? आप ऐसे भी कर सकते हैं, मैं कह रहा हूं एक तरीका नहीं हजारों तरीके हैं, एक नहीं हजारों तरीके हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के। अगर मैं तीसरा मेथड भी बताऊं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि आगे मैं बहुत कुछ बताने वाला हूं, इसीलिए सुनते चलो। इसने मुझे कहा कि भैया टेन मैन कितने डेज में कर रहे हैं? ट्वेल्व डेज में कर रहे हैं। मेरे से पूछा क्या? सिक्स मैन का पूछा या नहीं पूछा? एक बात बताओ, टेन से मुझे कितने चाहिए? सिक्स मैन चाहिए या नहीं चाहिए? एक सेकंड यहां पे देखना ध्यान से, मतलब मुझे यहाँ पे टेन नहीं चाहिए थे, कितने चाहिए थे? सिक्स चाहिए थे। इसे सिक्स बनाने के लिए क्या मैं इसे थ्री बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं? आप देख लीजिए, अगर मैंने इधर थ्री बाय फाइव से मल्टीप्लाई किया तो भाई ये जरूर रखना कि यहाँ इन्वर्स करना पड़ेगा फाइव बाय थ्री, क्योंकि मैन जो है जो टाइम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे सिक्स मैन बन गया और यहाँ पे कितना बन गया? ट्वेंटी डेज। तो एक तरीका नहीं बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन ये तरीका अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ये मेथड, ये मेथड भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये मेथड भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा, अब कहां पे कौन सा यूज होगा वो भी हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत शानदार सा क्वेश्चन है। A barrack of soldier, there was stock of food for 190 days for 4000 soldier. After 30 days, uh, 800 soldier left, चले गए हैं the barrack. For how many days shall the left over food last for the remaining soldier? तो जो बचा हुआ खाना है बचे हुए सिपाही कितने दिन तक खा सकते हो उसे, ये क्वेश्चन ये है। अब आप यहां पे देखो, ध्यान से सुनना, बहुत सिंपल है। टोटल खाना जो है वो 190 डेज के लिए था, 190 डेज के लिए। लेकिन 190 डेज के लिए कब था? जब इस टोटल खाने को 4000 सोल्जर खा रहे थे। टोटल खाने को कितने लोग खा रहे थे? 4000। अब 30 डेज के बाद 800 सोल्जर चले गए, मतलब जो पहले 30 डेज थे, मैं कहता हूं कि यहां पे 30 डेज हो गए, तो पहले 30 डेज तक तो कौन खाते रहे? 4000 ही खाते रहे। बात समझ में आई या नहीं आई? लेकिन अब इससे आगे क्या हुआ कि 800 चले गए तो रिमेनिंग कितने बचे? यहां पे रिमेनिंग कितने बचे? देखिए 3200 बचे या नहीं बचे? तो ये कह रहा है कि 3200 इस बचे हुए खाने को कितने दिन में खा जाएंगे। तो भैया कंपैरिजन कैसे होती है सुनो, मान लो कोई भी छोड़ के ना जाता, ये 4000 मैन ही खाते रहते, भैया यही तो कंपैरिजन होगी ना। अगर ये 4000 सोल्जर ही खाना खाते रहते तो टोटल 190 डेज तक खाना था, 30 डेज का खा चुके हैं, तो जो रिमेनिंग खाना बचा वो कितने डेज तक बचता? 160 डेज तक। तो आप सिंपल सा ये हिसाब लगाओ कि 4000 जो बचा हुआ खाना है उसे 160 डेज में लपेट देते, खत्म कर देते, तो 32,000 उस बचे हुए खाने को कितने दिन में खा जाएंगे। इससे ज्यादा सिंपल क्वेश्चन नहीं हो सकता, ये मैं बार बार कह रहा हूं। आंसर आ जाएगा two, two hundred, two hundred days. इसमें भी अगर दिक्कत है तो आप बताइए, मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको कोई भी दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है। चलिए क्लियर। दूसरा तरीका सुन लीजिए, यहाँ पे दूसरा तरीका भी आप सुन लीजिए। देखो भाई क्या है, बहुत सिंपल सी बात है। मैंने आपको बताया कि जो टाइम होता है, टाइम वो मैन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये मैंने आपको बताया। मैंने आपको एक बात यहाँ पे बताई, ध्यान से सुनो। पहले मेरे पास 4000 सोल्जर थे, अब 3200 है, ये क्वेश्चन में कहा गया है। मतलब जो मैन का रेशियो है, यहां पे अगर मैं देखूं तो वो 8000 से कट होके कितना आ रहा है, फाइव, सॉरी 800 से कट होके फाइव रेशियो फोर, यही आ रहा है। अगर ये किसका रेशियो मैन का, तो टाइम का रेशियो क्या रहेगा भैया? फाइव, फोर रेशियो फाइव रहेगा या नहीं रहेगा? टाइम का रेशियो कितना रहेगा? Four ratio five. अब समझने वाली बात यह है कि ये 4 किसका टाइम है? 4000 का। और 4000 कितने दिन में खा रहे हैं? सब कहेंगे कि सर 4000 तो 190 डेज में, लेकिन नहीं भैया, ये 30 डेज का तो खत्म हो चुका है, यहाँ पे इसकी तो बात ही नहीं कर सकते, जो खत्म हो गया उसकी क्या बात करनी, तो जो रिमेनिंग बचा उसकी बात करनी है।
मतलब रिमेनिंग वर्क जो बचा है उसे कितने डेज में कर रहे थे ये? 160 डेज में। बात समझ में आई या नहीं आई? अगर 4 पार्ट की वैल्यू 160 डेज है तो 1 पार्ट की वैल्यू कितनी रही होगी? 40। और अगर 1 पार्ट की वैल्यू 40 है तो आप इधर भी 40 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका कितना आ रहा है? 200। This is the right answer. Next question आप कैसे भी करिए लेकिन सही आंसर दीजिए। लीजिए ये आया क्वेश्चन आपके सामने। A garrison of 500 men had provisions for 27 days. After 3 days, a re, uh, enforcement of 300 men arrived. The remaining food will now last for how many days? एक बात सुनिए, यहां से यहां तक कितने डेज हुए थे? 27 डेज। और ये 27 डेज स्टार्टिंग में कितने लोगों के लिए थे? 500 के लिए थे। लेकिन हुआ क्या कि 3 दिन के बाद, तो ये 3 दिन तो चले गए, खत्म हो गए ये 3 दिन, तो जो रिमेनिंग बच रहा है वो कितने डेज बच रहे हैं? 24 डेज। रिमेनिंग कितने बचे? 24 डेज। तो आपने क्या देखना है, आपने क्या देखना है, एक सेकेंड, यहाँ पे मैं कलर चेंज करके बताऊंगा आपने क्या देखना है। हाँ, तो आपने देखना है कि ये जो 24 डेज है ये किन के लिए? इन 500 के लिए। तो जो काम 500 मैन 24 डेज में कर रहे थे वही काम 800 मैन कितने डेज में करेंगे? आप कहेंगे सर 800 क्यों लिया? क्योंकि भैया 300 आए हैं, 500 ऑलरेडी थे। तो अब अगर यहां से मैं सॉल्व करूं तो ये मेरा कट जाएगा, दो जीरो से दो जीरो, ये कट गया, एडी की वैल्यू 15 आ जाएगी, तो D equals to 15, D two 15 days is the right answer. Clear हो गया, फर्स्ट ऑप्शन है। या आप इसे ऐसे कर लीजिए ना, सुनो एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ पे मैन का रेशियो देखूं तो मैन पहले कितने थे? 500, अब कितने? 800। बोलो हाँ कि ना, बिल्कुल सही बात है। तो मैन का रेशियो आप कहेंगे कि सर 5 रेशियो 8 दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अगर मैन का रेशियो ये है तो टाइम का रेशियो कितना रहेगा? 8 रेशियो 5। स्टूडेंट्स अब यहाँ पे ये, ये वाला टाइम दिया गया है, ये टाइम पूछा गया है, तो ये टाइम जो भी होगा वो 5 का मल्टीपल होगा, और 5 का मल्टीपल एक ही है, 5 का मल्टीपल एक ही है, कौन? 15, नहीं तो कोई सा भी 5 का मल्टीपल नहीं है, क्योंकि जो 8 की वैल्यू है अगर देखी जाए यहाँ पे, हाँ 8 की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 24 डेज, क्योंकि 3 का तो खत्म हो चुका ना, 3 डेज का तो खत्म हो चुका है। टोटल थे 27 डेज, टोटल कितने थे? 27 डेज, तो बचा कितना? 24 डेज। तो 8 की वैल्यू अगर 24 है तो 1 पार्ट की वैल्यू 3 रही होगी, तो 5 पार्ट की वैल्यू 15 रही होगी। नेक्स्ट का आंसर आप लोग बताइए, इसका आंसर अब आपने बता देना है। अगर अभी भी इसका आंसर नहीं आएगा तो फिर तो बहुत दिक्कत होने वाली है भाई। A garrison of 200 men had provision for 50 days. After 5 days, a reinforce. अब आपको देखो एक देखना चाहिए, 50 में से 5 तो गया, अब जो भी बात होगी इन 45 डेज को लेके होगी, ठीक है। सबसे पहले इन 45 डेज के लिए 200 थे, 200 मैन थे, बात समझ में आई या नहीं है?
अब आगे क्या कह रहा है कि 100 मैन अराइव्ड, 100 और आगे, the remaining food will now last for how many days. अब देखो पहले 200 मैन थे, अब 300 हो जाएंगे, हो जाएंगे नहीं हो जाएंगे, तो टाइम जानना चाहता है कितना लगेगा। बहुत सारे तरीके हैं, एक तरीका नहीं है, बहुत सारे तरीके होते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने का। पहला तरीका 200 से अगर 300 पे जाना है तो क्या कर सकते हैं ये बताइए, थ्री बाई टू कर सकते हैं या नहीं कर सकते, बताओ, कर सकते हैं। तो भैया यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टू बाई थ्री, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टू बाई थ्री। बताओ आंसर आएगा या नहीं आएगा, आंसर आएगा या नहीं आएगा? तो आंसर क्या है, 30 डेज। या आप ये सोचिए 200 मैन जिस काम को 45 डेज में कर रहे हैं तो आ, 300 मैन उस काम को कितने डेज में करेंगे, तो आंसर कितना आएगा यहां से देख लीजिए, यहां से आपका आंसर यही आ जाएगा <clears throat> कितना, 30। बात समझ में आई या नहीं आई, क्लियर हुआ या इसमें कोई डाउट है? कोई डाउट नहीं है, वेरी गुड। अरे ये देखो भैया दो जीरो से दो जीरो कट गई, ये 15 टाइम कट हो गया, 15 इंटू टू कितना हुआ, 30। तो 30 days is the right answer. या आप इसे रेशियो एंड प्रोपोर्शन से भी कर सकते थे। बात समझ में आई, क्लियर है या नहीं है बताइए, वेरी गुड। अब स्टूडेंट्स ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह का क्वेश्चन आपके पेपर में आया भी है, मैं दिखाऊंगा, बहुत सिंपल है। 10 man can cut 15 tree in 2 hours, if 2 man leaves the job how many tree will cut in 3 hours. भैया 10 मैन है, अब इधर सुनो, पहले ऐसे लिखता हूं, 10 मैन मतलब एम की वैल्यू, एम वन की वैल्यू 10, टी वन ट्री कट कर रहे हैं 2 आवर्स में, मतलब जो आ, आपका डब्ल्यू वन डी वन है, डी वन है वो 2 आवर्स है, और जो डब्ल्यू वन है काम कितना हो रहा है, 15 ट्रीज को काटा जा रहा है। 2 मैन चले गए हैं तो एम टू कितना रह जाएगा, 8। चल बात समझ में आ रही है। डी टू थ्री आवर्स कह रहा है और मेरे से डब्ल्यू टू जानना चाहता है, तो आप बहुत सिंपली यहां पे क्या यूज करने वाले हैं, M one D one upon W one equals to M two D two upon W two. देखो यहाँ पे टाइम सिंपल आवर्स में ही है, डेज में तो है नहीं। डेज प्लस आवर्स अब में होता तब हम डी वन एच वन करते, नहीं है तो हम सिंपल लिख देंगे। तो क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे देखें, चलो यहाँ पे सॉल्व करते हैं अपन लोग इसे। <clears throat> 10 into two upon fifteen equals to, ये कितना हो जाएगा, 8 इंटू थ्री अपॉन डब्ल्यू टू। यही तो निकालना है मैंने, यही तो निकालना है ना। तो 5 से कट किया 2, ये आ जाएगा 3, ये कट हुआ टू टाइम्स 18, तो डब्ल्यू टू की वैल्यू कितनी आ गई, 18। 18 is the right answer. तो बहुत सिंपल क्वेश्चन थे, बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन, ठीक है स्टूडेंट्स। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये अगर आप बताते, देखो अभी मैं आपको दिखाता हूं कि आपके पेपर में क्या पूछा गया था। हम्म, ये नहीं था, हाँ ये, हाँ ये, ये बताना क्या आंसर होगा।
तो क्वेश्चन क्या है, टेन में, अ, टेन कैट्स को ten rats in ten second, how many cats will catch hundred rats in hundred second. Answer ten ही होता है, हालांकि इस तरह का क्यों, क्योंकि देखो अगर मैं बात करूं एम वन की तो टेन कैट्स काम पे लगी हुई है, अगर मैं टाइम की बात करूं तो टेन सेकंड लग रही है, और काम तमाम की बात करूं तो टेन रैट का काम तमाम होता है। अगर मैं एम टू की बात करूं तो हंड्रेड रैट्स है, अगर मैं डी टू की बात करूं तो हंड्रेड ही सेकंड है, और अगर मैं डब्ल्यू टू की बात करूं तो ये मैंने निकालना है। बहुत से लोग जल्दबाजी में यहाँ पे हंड्रेड आंसर दे देते हैं, बहुत से लोग, लेकिन भैया M one into D one upon W one equals to M two into D two upon W two, तो सॉरी यहाँ पे क्या है, M two D two upon W two, मतलब hundred into hundred upon W two, ये निकालना है मैंने। बात समझ में आई? ये मैंने कुछ गलत कर दिया, टेन, अह, ओहो, ये पूछा है, ये पूछा है, सॉरी ये पूछा है जबकि ये दिया हुआ है टेन रेट्स का काम, हंड्रेड रेट्स का काम तमाम करते हैं ना, ये पूछा है, तो नीचे क्या आ जाएगा हंड्रेड और यहाँ पे एम आ जाए, एम टू आ जाएगा, तो ये कट हो जाता है, देखो ये कट हो जाता है, तो एम टू की वैल्यू कितनी आ जाती है, टेन ही आ जाती है, और यही हमसे पूछा था। तो जब कभी भी इस तरह का आंसर आएगा तो बहुत जल्दी से, ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे देखो और हंड्रेड आंसर लगा दोगे, नहीं, सिंपल चेन रूल यूज करेंगे और आपका आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ये तो मैं अभी बता रहा हूं। वैसे देखो अगर आप ये क्वेश्चन भी करना चाहो ना, ये भी आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और बहुत शानदार क्वेश्चन है, इससे टफ क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाएगा आपसे। Ten percent begin to work together on a job, देखो टेन परसेंट मतलब टेन मैन काम करने पे लगे, but after some days four person leaves. देखो इस तरीके से काम हो रहा था, यहां से यहां तक काम करना था। अब हुआ क्यों क्या कि आफ्टर सम डेज, मतलब आफ्टर सम डेज मैं कहता हूं after X days, after X days four person leaves, चार पर्सन चले गए, चार पर्सन चले गए, मतलब ये काम तो हो चुका है, ये काम तो हो चुका है। अब सुनना ध्यान से, as a result the job which could have been completed in forty days was completed in fifty days. पहले ये काम ध्यान से सुनना फोर्टी डेज में होना था, अब ये काम फिफ्टी डेज में हो रहा है, इसकी वजह से जो चार लोग गए हैं। In how many days after commencement of the work did the four person leave? Question समझ में आ रहा है? एक बार और पढ़ लीजिए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई, ये टाइम पास वाला क्वेश्चन नहीं है, पहली बात तो ये। एक बात सुनो, अगर टेन परसेंट ही काम करते, ध्यान से सुनना, मैं वही बता रहा हूं आपको, बहुत कमाल का मेथड बताया था। अगर टेन परसेंट ही काम करते तो ये जो टेन परसेंट है, ये ध्यान से देखना, ये टेन मैन थे यहां से यहां तक, ये इस काम को कितने डेज में करते, फोर्टी माइनस एक्स डेज में। भैया एक्स डेज का तो काम हो चुका है या नहीं हो चुका है, तो फोर्टी माइनस एक्स डेज में ये काम को कर देते हैं। क्लियर होगी बात, क्लियर है। अब हुआ क्या कि फोर चले गए हैं, तो अब यहां से यहां तक सिर्फ कितने पर्सन बचे हैं, सिक्स। सुनना ध्यान से, और ये सिक्स पर्सन इस काम को फिफ्टी माइनस एक्स डेज में कर रहे हैं, क्योंकि उस टाइम पे 50 डेज में होता, लेकिन एक्स का तो हो चुका है, रिमेनिंग तो 50 माइनस एक्स में होता। तो क्वेश्चन ये बना, जो काम 10 परसेंट फोर्टी माइनस एक्स डेज में कर रहे हैं, वही काम, ध्यान से सुनना, 6 percent fifty minus x days में कर देते हैं। M one D one equals to M two D two, question बन चुका है, ये कितना आ चुका है, four hundred minus ten x equals to three hundred minus six x. यहां से आ जाएगा four x equals to hundred. Student x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सीधी सीधी ट्वेंटी फाइव आपको दिख रही है, मतलब ट्वेंटी फाइव डेज के बाद वो चले गए थे, यही हमसे पूछा था, ये रहा। अब बताओ, यही तो था चेन रूल, और चेन रूल से बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। स्टूडेंट अगर मैं ये क्वेश्चन करूं, कितना सिंपल क्वेश्चन है, क्या है, ये भी आपके पेपर में आया हुआ है। A man completes five by eight of a job in ten days, at this rate how many more days will he take to finish the job. Student कुछ नहीं करना था, बहुत सिंपल सा काम था। टोटल काम है five by eight, five by eight जी, जो कि काम हो रहा है हमारा टेन डेज में। आप एक बात सुनिए, टोटल काम मान लीजिए आपका एट था, जिसमें से फाइव कंप्लीट हो चुका है, लेकिन फाइव वर्क कंप्लीट करने के लिए आपको कितना टाइम लगा है, टेन डेज लगे हैं फाइव वर्क कंप्लीट करने में। रिमेनिंग कितना बचा, थ्री, तो थ्री डेज करने में कितना टाइम लगेगा, सिक्स डेज लगेंगे या नहीं लगेंगे, बताइए। बात समझ में आई या नहीं आई? मतलब फाइव वर्क आपका टेन डेज में हो रहा है, तो मुझे ये बताइए थ्री वर्क, ये नहीं, ऐसे नहीं, ओहो ये तो मैंने गलत कर दिया था, ये ऐसे नहीं होना है भाई, सीधी सी, तो आंसर कितना आ गया, सिक्स डेज आ गया या नहीं आ गया? क्लियर हुआ? पांच यूनिट काम, आप खुद सोचो, पांच यूनिट काम आपका टेन डेज में हो रहा है, तो वन यूनिट काम आपका कितने डेज में हो जाएगा, टू डेज में हो जाएगा। वन यूनिट काम आपका टू डेज में हो जाएगा, तो थ्री यूनिट काम आपका सिक्स डेज में हो जाएगा। कितना सिंपल था। या आप अगर फ्रैक्शन में करना चाहते हैं, अगर आप फ्रैक्शन में करना चाहते हैं तो ध्यान से सुनिए, जब आपका फाइव बाई एट वर्क कितने में हो चुका है, आ, कितने में हुआ है, टेन डेज में हो चुका है, तो पूरा वन वर्क आपका सिक्सटीन डेज में होगा, क्योंकि देखो ये कट गया टू टाइम्स, ये इधर चला गया। अच्छा, वन वर्क मतलब कंप्लीट, वन में से आप अगर मैं बात करूं तो फाइव बाई एट माइनस कर दो, तो रिमेनिंग कितना बचा, थ्री बाई एट, यही तो बचा या नहीं बचा?
तो अगर आपको यहाँ पे कितना है थ्री बाई एट काम करना है तो इधर भी आप थ्री बाई एट कर दीजिए और इधर भी आप थ्री बाई एट कर दीजिए, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, सिक्स डेज। बात समझ में आती है? ये फ्रैक्शन का था, हालांकि ये आसान क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं। ये पैसों का क्वेश्चन है भैया, पैसों की तो बात चलती है। अब यहाँ पे ध्यान से सुनो आप लोग, और बहुत बढ़िया बढ़िया मेथड मैं बता रहा हूँ स्टूडेंट। जब कभी भी बात पैसों के लेने देने की आएगी, आ, मैं कहाँ से, हाँ यहाँ पे शुरू हुआ था आप लोगों को। जब कभी भी बात पैसों की लेने देने की आएगी, देखो पैसा उतना ही मिलता है जितना काम किया जाता है। जो जितना ज्यादा काम करेगा उसे उतना ही ज्यादा पैसा मिलेगा, जो जितना काम करेगा उसे उतना ही ज्यादा पैसा मिलेगा। मतलब जो पैसा है, जो वेजेस जिसे हम लोग बोलते हैं, वेजेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वर्क के। ये चीज ध्यान रखना, जो वेजेस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वर्क के। तो कई बार जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो इस वर्क की जगह अगर वेज दिया हुआ है तो ये भी पुट कर सकते हैं। भैया जो जितना काम करेगा उसे उतना ही पैसा मिलेगा, ज्यादा काम करेगा ज्यादा पैसा मिलेगा, कम काम करेगा कम पैसा मिलेगा। तो कई बार याद रखना क्वेश्चन में जहां पे हम वर्क यूज कर रहे हैं, डब्ल्यू यूज कर रहे हैं, वहां पे हम लोग वेजेस भी यूज कर सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, वहां पे हम लोग वेजेस भी यूज कर सकते हैं। मतलब अगर मैं अब आपको क्वेश्चन दिखाऊं कि आपके पेपर में क्या आया हुआ था, ये रहा क्वेश्चन, कह रहा है six man six man eight hours working करते हैं, एट आवर्स वर्किंग करते हैं और रुपया लेते हैं वन सिक्स एट जीरो रुपीज। तो कह रहा है कि नाइन मैन अगर सिक्स आवर वर्किंग करे तो कितना पैसा लेंगे। तो students M one D one upon wage, ठीक है, ये रहा, equals to M two D two upon wage, ये निकालना है, ये निकालना है कि नहीं निकालना है। ये कट हो जाएगा सीधा सीधा, आप देख पा रहे हैं कि टू वन जीरो टाइम। अगर मैं देखूं सिक्स से सिक्स कट हो गया, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए वन एट नाइन जीरो। कितना सिंपल क्वेश्चन है बताइए, बहुत सिंपल है स्टूडेंट्स। अब अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है, सुनो यहां पे एक चीज और ध्यान रखना, क्या कह रहे हैं देखो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके बता रहा हूं, थ्री मैन और फाइव वुमेन। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है, एक तो वर्ड यूज होगा और, और का मतलब होगा इक्वल्स टू, और एक होगा एंड, एंड का मतलब होगा प्लस, ये याद रखना। थ्री मैन और five women can do a work in twelve days, मतलब कहने का ये है, यहां पे सुनो, थ्री मैन और फाइव वुमेन कितने डेज में कर रहे हैं, ट्वेल्व डेज में। तो सबसे पहले तो ये रिलेशन पता चल गया मुझे, ये रिलेशन पता चल गया, या तो थ्री मैन काम करे या फाइव वुमेन काम करे, बात एक ही है, मतलब थ्री मैन फाइव वुमेन के इक्वल है। अब इसमें एक चीज क्या दी हुई है कि थ्री मैन भी ट्वेल्व डेज में कर रहे हैं और फाइव वुमेन भी ट्वेल्व डेज में कर रही है, ये दिया गया काम। सुनना ध्यान से, बहुत ध्यान से। हमसे पूछा क्या गया है, six man and five women, and लिख दिया है, six man and five women, मतलब six man and five women ये पूछा है।
कितने दिन में करेंगे? क्या एक बात बताओ, इस मैन में ये वुमेन ऐड हो सकते हैं? नहीं, लेकिन मैन में मैन ऐड हो सकता है, वुमेन में वुमेन ऐड हो सकता है, ये ये जरूर हो सकता है। अब स्टूडेंट्स याद रखना कि अगर मैं ये पहले वाली, पहला मेथड है, ये पहला मेथड, अगर मैं ये पहली लाइन उठा रहा हूं, मान लीजिए ये मेरा M1 है और ये मेरा D1 है, बात समझ में आती है? तो अगर मैंने मैन लिया है और तो ये मेरा M2 भी M2 है, ये भी पूरा मैन ही होना चाहिए, M2 भी पूरा मैन की कंपैरिजन मैन से होगी, वुमेन की कंपैरिजन वुमेन से होगी। अब सिक्स मैन से तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, फाइव वुमेन की जगह भी मैन ही होना चाहिए, जो कि मुझे दिया गया है, या तो फाइव वुमेन हो या थ्री मैन हो, बात एक ही है। तो फाइव वुमेन की जगह मैं थ्री मैन पुट कर देता हूं, तो ये आ गया थ्री मैन। बात समझ में आती है नहीं आती है? तो कुल मिला के ये कितना हो चुका है, नाइन मैन हो चुका है। कितना हो चुका है, नाइन मैन। अब आप ए, आप लोग एक बात सुनिए मेरी बहुत ध्यान से, क्या सुनने वाले हैं कि इन दोनों को ऐड करना मुश्किल था, या तो सिक्स मैन और फाइव वुमेन काम करे या नाइन मैन काम करे, बात एक ही है। तो क्वेश्चन आप ये कर सकते हो कि थ्री मैन जिस वर्क को ट्वेल्व डेज में करते हैं, नाइन मैन उसी वर्क को कितने डेज में करेंगे। तो यहाँ पे डी टू की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, फोर डेज। बात समझ में आती है नहीं आती है? एक तो ये तरीका है, बात क्लियर है भैया। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सा मेथड है, आपको रिलेशन के थ्रू भी निकालना मैंने बता दिया है कि रिलेशन के थ्रू कैसे निकालेंगे, कहीं ना कहीं रिलेशन दिया होगा। इसका दूसरा तरीका भी किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही मेथड है। एक बात सुनिए, थ्री मैन कितने डेज में कर रहे हैं, ट्वेल्व डेज में, और फाइव वुमेन कितने डेज में कर रहे हैं, आ, ये भी ट्वेल्व डेज में। एक बात सुनिए, मैं यहीं पे एलसीएम ले लेता हूँ, ध्यान से देखना, यहीं पे एलसीएम ले लेता हूँ। कितना हुआ, ट्वेल्व, तो टोटल काम था ट्वेल्व यूनिट, टोटल वर्क था मेरा ट्वेल्व यूनिट, मुझे टोटल ट्वेल्व यूनिट काम करना था। अब ध्यान से सुनो, यहाँ पे थ्री मैन अगर ट्वेल्व डेज में कर रहे हैं तो थ्री मैन वन यूनिट काम कर रहे हैं और फाइव वुमेन भी वन यूनिट काम कर रहे हैं। लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए six man plus five women. अगर थ्री मैन वन यूनिट काम कर रहे हैं तो सिक्स मैन डबल यूनिट काम करेंगे, मतलब टू यूनिट, और फाइव वुमेन वन यूनिट, मतलब अगर ये काम कर रहे हैं तो थ्री यूनिट पर डे कर रहे हैं। करना ट्वेल्व यूनिट है तो time equals to work upon efficiency, answer कितना आ जाएगा, फोर डेज। एक तो ये तरीका होता है स्टूडेंट्स कि जो दिया गया उसी की एफिशिएंसी निकाल लो, या एक तरीका ये होता है, एक बात सुनो, आपको ये पता है यहाँ पे, यहाँ पे देखो कि भैया three man three man twelve days में कर रहे हैं और फाइव वुमेन भी ट्वेल्व डेज में कर रही है। मैं आपसे पूछता हूं कि वन मैन कितने में करेगा? कई लोग कहेंगे सीधा फोर डेज में, फिर मैं कहूंगा भैया ये शक्तिमान थोड़ा ही है, आप ऐसे देख के आंसर दो भैया। ये जो देखो अगर यहाँ पे थ्री बनाना है तो ये क्या हो जाएगा वन बाय, अगर यहाँ पे थ्री बनाना है तो ये क्या हो जाएगा वन बाय थ्री, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा इंटू थ्री, तो मतलब अगर थ्री मैन ट्वेल्व डेज में तो वन मैन थर्टी सिक्स डेज में, अगर फाइव वुमेन ट्वेल्व में तो वन वुमेन सिक्सटी में, फाइव इंटू ट्वेल्व हो जाएगा। एलसीएम लो कितना हुआ वन एट्टी, ये कितना काम करेंगे ये हो जाएगा हमारा 5 यूनिट और ये कितना हो जाएगा 3 यूनिट। स्टूडेंट ये वन मैन का और वन वुमेन का मैंने वर्क निकाल लिया, एफिशिएंसी निकाल ली। मुझे क्या क्या निकालना था, 6 मैन प्लस 5 वुमेन। एक बात बताओ, वन मैन अगर 5 यूनिट काम कर रहे हैं तो 6 मैन 30 यूनिट काम करेंगे, वन वुमेन 3 यूनिट काम कर रहे हैं तो 5 वुमेन 15 यूनिट काम करेंगे। मतलब ये सब मिलके 45 यूनिट पर डे काम करेंगे या नहीं करेंगे? पर डे करना कितना है, तो time equals to work upon efficiency. भैया एक क्वेश्चन के इससे ज्यादा तरीके नहीं हो सकते, ये इस आंसर है। तो आप वन वन का निकाल लो तब भी कर सकते हो। मान लो आपके सामने ये क्वेश्चन आया, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि 10 मैन किसी काम को 12 डेज में कर रहे हैं, 5 वुमेन किसी काम को 36 डेज में कर रही है, एंड 8 चिल्ड्रन, ये लिखा गया हर एक चीज 30 डेज में। मैं यहां से उठा रहा हूं डाटा, ये देखो यहाँ पे इन how many days क्या पूछा है, 6 man plus 9 women plus 6 children, ये है। तो अगर ये पूछा गया है तो आप लोग बता दीजिए ना इसे, बताओ कैसे सॉल्व करूं, बताओ कैसे सॉल्व करना है इसे, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ भैया कैसे सॉल्व करना है इसे। अरे एक एक का निकाल लो। वन मैन कितने में करेगा, 120 में, मैंने मल्टीप्लाई कर दिया 10 इंटू ट्वेल्व। यहाँ पे वन वुमेन कितने में करेगी, 36 इंटू फाइव कितना हो जाएगा, 180 डेज। और यहाँ पे 30 इंटू एट कितना हो जाएगा, 240 डेज। ये वन वन का निकाल लिया, एलसीएम लिया तो कितना हुआ 720, 720। यहाँ पे एफिशिएंसी कितनी आ रही है, 6 आ रही है, बोलो हाँ। यहाँ पे कितनी आ रही है, 4, और यहाँ पे कितनी आ रही है, 3। ये तो वन वन की आ रही है कि नहीं आ रही है भाई, वन वन ही की तो आ रही है। तो एक बात बताओ, तो मुझे निकालना है 6 man plus 9 women plus 6 children, यही चाहिए कि नहीं चाहिए? अगर वन मैन 6 टॉफी खा रहा है तो 6 मैन 36 टॉफी खाएंगे एक दिन में। अगर वन वुमेन 4 टॉफी खा रही है तो 9 वुमेन 36 टॉफी खाएगी। वन चाइल्ड अगर 3 खा रहा है तो 6 चिल्ड्रन कितनी खाएंगे, 18 खाएंगे। अगर ये साथ में मिलके टॉफीज खाएंगे तो जाहिर सी बात है 90 टॉफी खा जाएंगे टोटल, मतलब इनका ये आ गई एफिशिएंसी 90 यूनिट पर डे आ जाएगी या नहीं आ जाएगी। Time equals to work upon efficiency, work कितना है 720, एफिशिएंसी कितनी है 90, आंसर कितना आ जाएगा 8 days. This is the right answer. बताइए समझ में आती है बात या नहीं आती है? क्लियर हुआ? क्लियर हुआ तो फटाफट लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। और ये आपके लिए हो जाता है होमवर्क, तो फटाफट से मुझे इसका आंसर होमवर्क में जरूर बताएं कमेंट करके। भाई मैं देखता जरूर हूं, आजकल रिप्लाई नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं देखता जरूर हूं कि कितने लोगों ने सही आंसर दिया है। तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसका आंसर जरूर बताएं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ये जो वर्क एंड वेजेस वाले क्वेश्चन मैंने बताया था, आपके पास आते हैं, एक क्वेश्चन आया हुआ था, तो मैंने कहा था कि भैया जो जितना काम करेगा उसे उसी हिसाब से पैसा मिलेगा, या आप ये कह सकते हैं कि जिसकी एफिशिएंसी, भैया वर्क किस पे डिपेंड करता है, जिसकी एफिशिएंसी ज्यादा वो ज्यादा काम करेगा, जिसकी एफिशिएंसी कम वो कम काम करेगा। तो मतलब जो वेजेस है वो वर्क पे तो डिपेंड करता ही है, वो एफिशिएंसी पे भी डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पे A B C can do a work in 6, 18 and 12 days respectively. During that work today they get an amount of rupee 1350. What is the share of B in that amount? एक बात सुनो, 6, 8 and 12 इनका एलसीएम ले लो, सीधा कितना हुआ 24। तो ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी 24/6। देखो अब इतना ही टाइम होता है वहां पे, ज्यादा नहीं, 4, 24/8 कितनी आ जाएगी 3 और ये आ जाएगी 2। इस रेशियो में पैसा डिस्ट्रीब्यूट होगा। ये रेशियो में आया 9 और रुपीस में 1350, मतलब आप देख रहे हो वन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी 150। इसे कितना पैसा मिलेगा 150 से मल्टीप्लाई कर दो, इसे मिल गया 450। This is the right answer. Clear हुई बात? Very good. ए को पूछता तो इसे भी 150 से मल्टीप्लाई करते, ये आ जाता 600 और ये कितना आ जाता 300। सारा गेम आपके हाथों में है। इसी तरह का ये क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन सिंपल है। यहाँ पे भी आपको ये निकालना है कि ए बी सी कितना कितना काम कर रहे हैं। A B C undertook a job for rupee 9100, A C together finish, A और सी जो है वो कितना काम करते हैं सेवन बाय थर्टीन वर्क करते हैं, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, B and C together finish eight by thirteen, तो बी और सी कितना काम करते हैं एट बाय थर्टीन। अब ये क्या जानना चाहता है, ध्यान से सुनना, ठीक है। The share of each one, student एक बात सुनो, जो टोटल वर्क का, अब ध्यान से सुनो, टोटल वर्क का सेवन बाय थर्टीन, टोटल वर्क का एट बाय थर्टीन, इसका मतलब जो टोटल वर्क करना था वो 13 था। किसे A plus B plus C को जो टोटल वर्क करना था वो कितना था 13 यूनिट, ये मैं मान लेता हूं, बात समझ में। लेकिन A और C 7 यूनिट करते हैं, B और C 8 यूनिट करते हैं। अगर मैं ऐड कर दूं, मतलब अ, अगर मैं ऐड कर दूं, ये A और B है, सॉरी यहाँ पे, हाँ आपने मुझे बताया, समझ में आ गया मुझे। A plus B plus B plus C, अगर 8 प्लस 7 करूंगा तो ये 15 यूनिट काम कर रहे हैं, जबकि A plus B plus C कितना काम कर रहे हैं 13 यूनिट। ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो B कितना काम करेगा 2 यूनिट कर रहा होगा। B कितना कर रहा होगा 2 यूनिट। अगर B 2 यूनिट कर रहा है तो A 5 यूनिट कर रहा होगा, अगर A 5 यूनिट कर रहा है तो C जो है वो 6 यूनिट कर रहा होगा। तो जो पैसा बटेगा वो इसी रेशियो में बटेगा। मतलब टोटल पार्ट हुआ 13, 13 की वैल्यू ही 9100, मतलब वन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी 700। अगर वन पार्ट की वैल्यू 700 है तो टू पार्ट की वैल्यू 1400 हो जाएगी, बोलो हाँ। थ्री, फाइव पार्ट की वैल्यू 3500 हो जाएगी और सिक्स पार्ट की वैल्यू 4200 हो जाएगी। तो पूरा मैंने आपको सॉल्व करा दिया, एक एक पॉइंट आपके सामने रख दिया है। इससे ज्यादा क्वेश्चन आपके पास नहीं आएंगे, ये भी मेरा वादा है। मतलब इससे ज्यादा टफ तो नहीं आएगा, क्योंकि आपके पेपर में टेक्निकल बहुत ज्यादा मायने रखता है, ये आप लोगों को भी पता है। क्लियर है? तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में इतना ही है, सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए प्रीवियस ईयर के, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसे लाइक जरूर करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे ज्यादा से ज्यादा। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अपना ख्याल रखिए। Thank you so much everyone.